लेटेस्ट रियूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले लंदन के जाने माने और एतिहासिक थीटर स्ट्रिप क्लब विंड मिल को अब बंद कर दिया गया 1932 में शुरू हुए इस थीटर का कई नियामों को तोड़ने की वजह से लाइसेंस चीन लिया गया विंड मिल पर आरोप लगे कि यहां एक टिंग डांसिंग और स्ट्रिप टीसिंग के नाम पर सेक्शॉल एक्टिविटी होती थी मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक यहां सेमी यूट डांस का लाइसेंस था लेकिन लंबे समय से टेबल डांस और प्राइवेट बूट्स में सिक्शॉल एक्टिविटी की बातें सामने आ रही थी बताया गया कि यहां मॉडल्स पर एक दूसरे से और यहां आने वाले दर्शकों से फिजिकल होने का दबाव भी बनाया जाता था रिपोर्ट्स के मुताबिक लंदन की एक वुमन सिफ्टी कमीटी ने सबसे पहले ये मुदा उठाया था जिसमें उन्होंने बताया कि इस कलब ने अपनी सारी हदें पार कर दी है यहां लड़किया इन्यूड होकर खुद को टच करती हैं और इन्हें सेक्शल एक्टिविटी के लिए फोर्स किया जाता है हाला कि थेटर को लोकप्रियता मिलने का कारण भी कुछ अलग नहीं था 1932 में इन्यूड शोज की वज़े से यहां जम कर भीड लगती थी इस थेटर की लोकप्रियता का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि दूसरे विश्व युद्ध के दोरान भी यह बंद नहीं हुआ